नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. 23 नवंबर शुक्रवार के दिन कार्तिक पूर्णिमा है, बड़ा शुक्रवार। घर में चुपचाप बना दें एक स्वास्तिक। आपकी सारी गुप्त परेशानियां, गुप्त चिंताएं, गुप्त समस्याएं जो भी हैं वो सारी दूर हो जाएंगी। यकीन मानिए, ये बहुत खास दिन है। दोस्तों, कहते हैं कि इस दिन की गई सारी मनोकामनाओं को पूर्ति के लिए आप जितने भी प्रयास करते हैं वो सफल रहते हैं। पूर्णिमा की तिथि और बड़ा शुक्रवार, अद्भुत संयोग। और सबसे खास तो बात यह है कि पूर्णिमा तिथि को सकारात्मक ऊर्जाएं हमारे आकाश मंडल से पृथ्वी पर आती हैं और ये ऊर्जाएं हमारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए जी जान से लग जाती हैं। हमारे दिल में जो इच्छाएं हैं, जो अधूरी हैं, जो हमारी टेंशन है, परेशानियां हैं, वो दूर हो जाती है अगर हम छोटे-छोटे उपाय करते हैं तो। आप भी करें, हम सब भी करते हैं, क्योंकि कौन जाने किस पल भगवान हमारी पुकार सुन ले। हो सकता है हमने इस समय totka कर रहे हैं या कोई पूजा पाठ नेम विधि कर रहे हैं और भगवान जी का आगमन हो जाए, हमारी हाथों हाथ मनोकामना पूर्ण हो जाए। हम बार बार कहते हैं उम्मीद मत हारिए, क्योंकि उम्मीद पर ही दुनिया टिकी है और उम्मीद का दामन थामे रहने से maalaksmi की भी कृपा होती है। कर्म भी कीजिए, ऐसा नहीं है कि कर्म नहीं करना है, कर्म भी कीजिए, आपको कर्म का दस गुना सौ गुना ज़्यादा फल मिलेगा, लेकिन टोटके भी कीजिए। दोस्तों, हमने अपने वीडियो के माध्यम से तमाम तरह के टोटके आपको बतलाए हैं। उम्मीद है आपको लाभ मिला होगा। बहुत सारे दर्शक को तो इसके फटाफट फल भी मिल गए होंगे, तो हम चाहते हैं कि आप सबों को भी मिले। तो दोस्तों, आपको स्वास्तिक बनाना है। पूर्णिमा की तिथि को सुबह स्नान वगैरह कीजिए और अपने तुलसी के जो आपका पॉट है, गमला है, तुलसी के गमले में स्वास्तिक बनाइए और दोनों साइड दो खड़ी रेखाएं खींचना मत भूलेंगे। हम बार-बार बतलाते हैं आपको, स्वास्तिक को कभी भी खुला ना छोड़ें, उसे बांध दें। स्वास्तिक का मतलब होता है लक्ष्मी, स्त्री, धन। तो श्री, धन, लक्ष्मी, मान सम्मान, सुख को आप खुला क्यों छोड़ेंगे? इसलिए दोनों साइड दो खड़ी रेखाएं डालिए जिससे श्री को, धन को आप बांध सकें। आप तुलसी के पॉट में, गमले में एक स्वास्तिक बना दें और दोनों साइड से घेर दें। यकीन मानिए आपके जीवन में सुख का आगमन होगा, समृद्धि का आगमन होगा। और वैसे तो आपको अपने मुख्य दरवाज़ा के दोनों साइड स्वास्तिक बनाना ही है, इस बात को मत भूलिएगा। जब भी कोई शुभ समय हो, शुभ दिन हो, मुख्य के दोनों दरवाजे के दोनों साइड स्वास्तिक जरूर बनाएं। और यहाँ भी वही नियम लागू होता है, खड़ी रेखाएं खींच दें। जहाँ कहीं भी आप स्वास्तिक बनाते हैं खड़ी रेखाएं जरूर खींचें, क्योंकि हमारे आकाश मंडल से खुशियाँ बरसेंगी, सुख समृद्धि बरसेंगी। बस आपको समेटना है, आप समेट लें और इसका आनंद उठाएं, इस मनुष्य जीवन का आनंद उठाएं। दोस्तों, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। आप लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।